कहानी, अपनी तुलना दूसरों से न करें, एक बार की बात है, किसी जंगल में एक कौवा रहता था, वो बहुत ही खुश था, क्योंकि उसकी ज्यादा इच्छाएं नहीं थी, वह अपनी जिंदगी से संतुष्ट था, लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिय और उसे देखते ही सोचने लगा कि ये प्राणी कितना संदर है, ऐसा प्राणी तो मैंने पहले कभी नहीं देखा, इतना साफ और सफेद, ये तो इस जंगल में औरों से बहुत सफेद और संदर है, इसलिए ये तो बहुत खुश रहता होगा, कोवा हंस के पास गया और हम दोनों के शरीर का तो एक ही रंग है, लेकिन तोते के शरीर पर दो दो रंग है, उसके गले में लाल रंग का घेरा, और वो सुर्ख करेर रंग का था, सच में वो बेहत खुबसूरत था, अब कोवे ने सोचा कि हंस तो तोते को सबसे सुंदर बता रहा है, तो फिर उसे कौवा तोते के पास गया और पूछा भाई तुम दो-दो रंग पाकर बड़े खुश होगे इस पर तोते ने कहा हाँ मैं तब तक खुश था जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था मेरे पास तो दो ही रंग है लेकिन मोर के शरीर पर तो कई तरह के रंग है अब कौवे ने सोचा सबसे ज्यादा खुश कौन है ये तो मैं पता करके ही रहूँगा इसलिए अब मोर से मिलना ही पड़ेगा कौवे ने मोर को जंगल में ढूंढा लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला और मोर को ढूंढते ढूंढते वह चिड्डिया घर में पहुँच गया तो देखा मोर को देखने बहुत से लोग आये हुए है और उसके आसपास अच्छी खासी भीड़ा है सब लोगों के जाने के बाद कौवे ने मोर से पूछा भाई तुम दुनिया के सबसे सुन्दर जीव हो और रंग बिरंगे हो तुम्हारे साथ लोग फोटो खिंचवा रहे थे तुम्हें तो बहुत अच्छा लगता होगा और तुम तो दुनिया के सबसे खुश जीव होगे इस पर मोर ने दुखी होते हुए कहा भाई अगर सुन्दर हूँ तो भी क्या फर्क पढ़ड़ता है मुझे लोग इस चिड्डिया घर में कैद करके रखते हैं लेकिन तुम्हें तो कोई चिड्डिया घर में कैद करके नहीं रखता और तुम जहां चाहो अपनी मर्जी से घूम फिर सकते हो इसलिए दुनिया के सबसे संतुष्ट और खुश जीव तो तुम्हें होना चाहिए क्योंकि तुम आजाद रहते हो कौवा हैरान रह गया क्योंकि उसके जीवन की अहमियत कोई दूसरा बता गया दोस्तों ऐसा ही हम लोग भी करते हैं हम अपनी खुशियों और गुणों की तुलना दूसरों से करते हैं ऐसे लोगों से जिनका रहन सहन का माहौल हमसे बिलकुल अलग होता है हमारी जिन्दगी में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो केवल हमारे पास हैं लेकिन हम उसकी आहमियत समझ कर खुश नहीं होते लेकिन दूसरों की छोटी खुशी भी हमें बड़ी लगती है जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इग्नोर कर देते हैं